एक गरीब किसान की कहाने किसी गाउं में एक किसान रहता था इस संसार में वह बहुत ही गरीब था उसके पास जमीन का एक छोटा सा टुकड़ा था जिस पर वह खेती करता था उसका गुजारा अत्यंत कठें तरीकों से होता था एक दिन सूरज की गर्मी चरम सिमा थे, परंतु किसान हमेशा की तरहा खेत में काम कर रहा था, पसीने से लटपत किसान बुवाई के लिए खेत जोत रहा था, इसे बीच खेत में खुदाई करते समय, जमीन से एक बड़ा सा लकड़ी का बक्सा मिला, किसान ने सौधानी से ब नहीं आया कि बक्से का क्या करे, आखिर उसने बक्से को खेत के बाहर रख दिया, उसे साफ करके जो रोटिया वह घर से लाया था, वह बक्से में रख दे और अपने काम में जूट गया, दोपहर को जब वह खाने के लिए रोटिया निकालने के लिए बक्से के पास गया, तो हैरान रह गया, उसमें रोटियां है, रोटियां भरी हुए थी, तब किसान को पता चला, कि वह जादूई बक्सा था, उसमें जो भी चीज डालो, उसका अस्य गुना होकर बाहर आता, जैसे एक मुंफाली का दाना डालो, तो तुरंत उसमें से अस्य दाने निकल पड़त किसान ने त्रेप्थ होकर खाना खाया और उसके बाद किसान संतोस्ट होकर बक्से को घर ले आया, बक्सा मिलने के बाद किसान बहुत खुश था, उसे लगा कि उसके सब दुख अब दोर होंगे, वह लालचे नहीं बलके धर्यवान ब्यक्ति था, उसने बक्से का प्योग नहीं किया। वाह मेरी जमिनदारी में आती है। इसलिए बता उस बक्से पर किसका अधिकार बनता है। चांदी हो गई। वह जो चाहता बक्से में डालता और उसे कई गुना पाकर खुश हो जाता। कुछ लोगों ने जादवाई बक्से की खबर मंत्री जी के पास पहुचा दी। पहले तो उसे विश्वास नहीं हुआ। फिर उसने अपने विश्वास्त सेवक को बक्से की सच्चाई परक्ने के लिए भेजा। वहाँ जो उसने बक्से का जो जादू देखा तो वह मंत्री के पास जाकर सारे सच्चाई बता दी। मंत्री ने जमिंदार को बुलवाया फिर उसे डराते हुए कहा। हमें पता चला है कि तुम्हारे पास एक जादवाई बक्सा है उसे तुरंथ हमारे हवाले कर दो। इस पाकर मंत्री मतवाला हो गया, विरोधियों को यह अच्छा मौगा मिल गया। उन्होंने बक्से के साथ साथ मंत्री की निकम्य पन की खबर भी राजा तक पहुचा दी। बक्से की बात सुनकर राजा अधीर हो उठा, वह अपने सिनापती की साथ मंत्री के घर जा पहुच उसने कहा, देश की सारे जमिन राजा की होती है। इसलिए जद्वाई बक्से पर भी उसी का हाख है। मंत्री ने बिना देर किये बक्सा राजा को दे दिया। जद्वाई बक्से को पाकर राजा प्रसन हो गया। सबसे पहले राजा ने जद्वाई बक्से की मदद से अप अपने साथ रखना चाहता था, राजा ने सोचा कि इसका रहस्या ज्यात करना चाहिए, कि आखिर इस बक्से में क्या है, यह जानने के लिए राजा उसमें प्रवेश कर बैठा, जब बाहर निकला, तो उसके पीछे-पीछे अस्ती राजा बाहर निकले, असली राजा का उसने लगा, यह कितना अच्छा होता, कि मैं बक्से को जमेन में ही गड़ा रहने देता, दोस्तों, एक गरिप किसान की मॉरल स्टोरी आपको कैसी लगी, प्लीज कमेंट करके जरूर बताएगा, और यदि चैनल में नए हैं, तो प्लीज चैनल को लाइक, शेर और सब्सक् किजेगा, ताकि हम आपके लिए और अच्छी-च्छी कहानिया ला सकें, धन्यावाद